गरुड़ कैसे बने भगवान विष्णु के वाहन?
नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि गरुड़ कैसे बने भगवान विष्णु के वाहन? गरुड़ एक अद्वितीय दिव्य पक्षी हैं। इनका जन्म कैसे हुआ, यह एक रोचक कहानी है। आइए जानते पक्षियों के राजा गरुड़ के बारे में। गरुड़ का जन्म ऋषि कश्यप और उनकी पत्नी विनता से हुआ। विनता ने दो अंडों को रखा, जिनमें से एक था गरुड़ और एक उनका भाई था अरुण। सबसे पहले अरुण का जन्म हुआ, जो सूर्य के रथ के सारथी बने। विनता की बहन नागमाता कद्रू ने विनता को हराया और उसे अपने और अपने पुत्रों की दासी बना लिया। नागों ने शर्त रखी कि वे तभी उनकी माता को लौटाएंगे जब उन्हें अमृत मिलेगी। गरुड़ को अपनी माता को बचाने के लिए अमृत की खोज पर निकलना पड़ा। उन्होंने देवताओं को हराकर उनसे अमृत छीन लिया और उन्होंने देवताओं से मां को छुड़ाकर अमृत लाने का वादा भी किया। गरुड़ ने अमृत नागों को देकर अपनी माता को मुक्त कराया, फिर तुरंत ही बिजली की तरह नागों पे आक्रमण कर अमृत भी छीन लिया और उसे पुनः देवताओं को सौंप दिया। भगवान विष्णु ने गरुड़ की वीरता और बुद्धिमानी को देखा और उन्हें अपना वाहन बना लिया। इस प्रकार गरुड़ बने भगवान विष्णु के वाहन और रक्षा के प्रतीक। अगर आपको यह कहानी प्रेरक लगी तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपकी कहानी भी इसी तरह के अद्भुत अनुभवों से भरी हो सकती है। धन्यवाद।